हेलो बच्चों, आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सैनिक स्कूल का जिस तरीके से रिजल्ट आ चुका है, आप अपना स्कोर कार्ड देख चुके हैं। अब आपको करना क्या होगा, ई Counselling करना होगा। तो पेरेंट्स परेशान हैं कि ई Counselling कब से होगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सैनिक स्कूल की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर उन्होंने अपलोड करा है कि जो ई Counselling है वो हो सकता है सिक्स मार्च को ही Start हो जाए या सिक्स मार्च के बाद Start हो जाए। तो चलिए एक बार देख भी लेते हैं। जैसे हमने गूगल क्रोम ओपन करा, उसके बाद हम ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे और ऑफिशियल वेबसाइट क्या है, यू कैन सी ये सेकेंड प्लेस पे है। मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ। तो आप इस पर क्लिक, क्लिक किया इसमें हमने, फिर थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपने इस पर क्लिक करा, फिर एक पेज ओपन होकर आएगा। आप क्या करो, यहीं पर आप नीचे मत जाओ, लेटेस्ट न्यूज़ पर आप देख सकते हो ये पेज ओपन होगा, होम पेज। आपको यहाँ पर क्लिक करना है, डिक्लेरेशन ऑफ क्लिक करा आपने। मैं अभी डाउनलोड अगेन कर देता हूँ। मैंने डाउनलोड अगेन करा। अब देखिए इस पीडीएफ को मैं ऑन कर रहा हूँ, मीन्स ओपन कर रहा हूँ। अब मैंने इस पीडीएफ को ओपन करा, ठीक है। अब मैं फिर से स्क्रॉल करने वाला हूँ। स्क्रॉल करते करते मैं कहाँ पर जाऊँगा, यहाँ पर जाऊँगा। You can see candidates are required to register themselves at. अब मैं इस पर क्लिक करूँगा। अब देखिए, देखिएगा, ये पढ़िएगा, आपको पढ़ना है आपको। Welcome to Sainik Schools e counselling portal registration on e counselling portal for admission into existing and new Sainik Schools will commence on और आफ्टर सिक्स मार्च। ऑन का मतलब है छः तारीख को ही Start हो जाए, आफ्टर का मतलब छः तारीख के बाद। तो सिक्स मार्च और आफ्टर सिक्स मार्च ये Start हो सकता है। तो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल हो। Thank you guys.